हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। आ, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे, सबकी तैयारी पूरी हो चुकी होगी, सारे सब्जेक्ट तैयार हो चुके होंगे। आज की क्लास में मैं आपके लिए Paper -2 की Rapid fire series लेकर आई हूँ, यानी कि प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास। किसी कारणवश आपके सर की तबीयत ठीक नहीं है तो वो क्लास नहीं ले पाए आपकी ये, तो मैं आपका Revision करा देती हूँ। एक बार तैयारी आपकी पूरी हो चुकी होगी, Revision में ये देख लेते हैं कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट है जहाँ से क्वेश्चन आना ही आना है, कहीं आपने वो पॉइंट छोड़ तो नहीं दिए और आ, हो सकता है कुछ चीज़ें समझ में ना आई हो तो वो क्लियर हो जाएंगी। पहला चैप्टर आपका बाल अधिकार था, जहाँ पर आपके बाल अधिकार के संबंध में जितने भी संविधान में प्रावधान दिए या कोई अधिनियम आया या फिर विश्व स्तर पर जो भी काम किए गए हैं सब कुछ दिया गया था। तो उसी पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है आपका 20 नवंबर सन 1989 को संयुक्त राष्ट्र संघ ने बाल अधिकारों की घोषणा की थी। ये पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे आपको सन याद करनी है किसने, यूएनओ ने घोषणा की थी बाल अधिकारों की 20 नवंबर सन 1989 को। नेक्स्ट है 11 दिसंबर सन 1992 को भारत सरकार ने इन बाल अधिकारों को स्वीकारा था। किसने? भारत सरकार ने 11 दिसंबर 1992 को। एक पॉइंट यहाँ पर ध्यान आ रहा है मुझे, मानवाधिकार दिवस। तो मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मानवाधिकार दिवस आपका मनाया जाता है 10 दिसंबर को। हर साल 10 दिसंबर को हम मनाते हैं मानवाधिकार दिवस। नेक्स्ट आते हैं बच्चों के अधिकार के संबंध में मुख्य बातें, यानी कि बाल अधिकार ऐसी कौन-कौन सी बातें हैं जिनसे पता चलता है कि बच्चों को ये ये अधिकार प्राप्त हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है आपका बच्चों के जन्म के तुरंत बाद पंजीकरण और राष्ट्रीयता प्राप्त करने का अधिकार। बच्चों, जब बच्चा जब पैदा होता है उसके तुरंत बाद उसको क्या है, भारत का नागरिक है, ये राष्ट्रीयता उसको मिलने का अधिकार प्राप्त है बच्चे को। नेक्स्ट क्या है, प्रत्येक बच्चे को अपनी राष्ट्रीयता, नाम व पारिवारिक नाम बनाए रखने का अधिकार। जो भी हम कास्ट वगैरह लगाते हैं, अपने माता पिता का नाम भी अपने नाम के साथ लगा सकते हैं, ये भी बच्चे को एक अधिकार प्राप्त है, जिसे पहले लगाए भी जाते थे। बच्चों को माता पिता की इच्छा के विरुद्ध अलग न करने का अधिकार। बच्चों को ये अधिकार भी प्राप्त है कि उनके पेरेंट्स की इच्छा के बिना आप उनको अलग नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या है, बच्चों के अपहरण, क्रय विक्रय एवं व्यापार को रोकने के लिए राष्ट्र द्वारा कानून बनाए बनाना, यानी कि बच्चों का अपहरण और उसको क्रय विक्रय उनको बेचने के लिए राष्ट्र कानून बनाएगा खुद। यदि माता पिता या उनके लिए रखे गए उत्तरदायी व्यक्ति बच्चों के साथ दुर्व्यवहार करेंगे तो राष्ट्र उन्हें संरक्षण देगा। माता पिता या उनके लिए कोई भी रखा गया कोई उत्तरदायी व्यक्ति, जैसे बच्चों के पेरेंट्स या और कोई उनका गार्जियन हो, तो अगर वो बच्चों को परेशान कर रहा है या उसके साथ कोई दुर्व्यवहार कर रहा है तो राष्ट्र उनको सज़ा खुद देगा, ठीक है, या उसको संरक्षण देगा बच्चे को। नेक्स्ट आते हैं बच्चों को नशीली दवाई के प्रयोग से बचाने का अधिकार है, ठीक है, रोकना है। शरणार्थी बच्चों को संरक्षण प्रदान करना है। इनमें से आप कोई से भी 4-5 पॉइंट ध्यान कर लो, बाकी का आप खुद अपने आप लिख लेंगे।
जो भी आपको लगता है कि बच्चों के लिए ये सब ठीक है वही। बाल अधिकार के उद्देश्य क्या हैं? तो बाल अधिकार का उद्देश्य होगा क्या? गुणवत्ता युक्त शिक्षा को बढ़ावा देना। बस तीन चार पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। दूसरा क्या है? शोषण, श्रम, व्यापार और बाल विवाह से रोकने या संरक्षण का अधिकार। भारत सरकार द्वारा बच्चों के लिए किए गए प्रयासों से उन्हें अवगत कराना, ये भी बाल अधिकारों का उद्देश्य है। और बच्चों को यूएनओ द्वारा प्रस्तावित अधिकारों की जानकारी देना। ठीक है, पहला तो क्या है, गुणवत्ता युक्त शिक्षा प्रदान करना, उनके व्यापार, उनका श्रम और उनके बाल विवाह इत्यादि से बच्चों को संरक्षण या उनको रोकना। और तीसरा क्या हो जाएगा आपका, भारत सरकार ने जो भी बच्चों के लिए अधिकारों के नियम बनाए हैं उन अधिकारों से उनको अवगत कराना। ऐसे ही यूएनओ ने भी कुछ नियम बनाए हुए हैं, उनसे भी बच्चों को अवगत कराना, यही बाल अधिकार का उद्देश्य है। नेक्स्ट आते हैं राष्ट्रीय बाल नीति। तो राष्ट्रीय बाल नीति क्या है? 22 अगस्त 1974 को भारत सरकार के बच्चों के कल्याण के लिए राष्ट्रीय बाल नीति की घोषणा की थी। मतलब 22 अगस्त 1974 को, सन याद रखना, भारत सरकार ने एक नीति की घोषणा की थी जो राष्ट्रीय बाल नीति थी। उसमें कुछ प्रावधान आपके या कुछ पॉइंट दिए गए हैं। पहला पॉइंट क्या है? राज्य को 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध प्रदान कराने की योजना। तो ये पॉइंट आपका इतना इंपॉर्टेंट है कि अब जब भी आपका बाल अधिकार या बच्चों के संबंध में कोई भी बात आए, सब पॉइंट में आपको यही लिखना है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराना। नेक्स्ट क्या है? राज्य द्वारा बच्चों के लिए पोषाहार कार्यक्रम, यानी कि बच्चों को क्या है, जो अभी बच्चों का चल भी रहा है मिड डे मील वगैरह, तो राज्य द्वारा वो पोषाहार कार्यक्रम उनके लिए चलाया जाएगा। राज्य चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को जोखिम जोखिमपूर्ण कार्य में नहीं लगाएगा। ठीक है, जैसे बाल श्रम आपका मना है, संविधान में भी अब ये आ गया है, बाल श्रम कौन से अनुच्छेद में मना है ये मैं आपको आगे बता दूंगी। नेक्स्ट आपका क्या है, बालकों को उनके माता पिता से अलग नहीं रखा जाए जब तक कि वे अपने जीवन यापन के सक्षम ना हो जाए, यानी कि जब तक वो बालिग नहीं हो जाते तब तक उनके माता पिता से उन्हें अलग नहीं किया जा सकता। बच्चों के व्यापार और उनका उन्हें मादक पदार्थों के सेवन से दूर रखना है और बच्चों को शारीरिक गतिविधियाँ विद्यालय वगैरह में खेलकूद उनको उनके पढ़ाई में शामिल करना। ये आप खुद पॉइंट बना सकते हैं राष्ट्रीय बाल नीति के, आपको रट्टा नहीं मारना है पॉइंट्स का, बस समझ लो अपने हिसाब से बनाते रहना क्योंकि उनको निःशुल्क और बाल शिक्षा का सॉरी अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्राप्त है। विद्यालय में उनके लिए शारीरिक शिक्षा, खेलकूद इत्यादि को बढ़ावा देना और उनको मादक पदार्थ और उनके व्यापार से उनको रोकना, बच्चों का व्यापार ना हो, उनको उनके माता पिता से अलग नहीं करना जब तक कि वो अपना जीवन यापन करने के लिए खुद सक्षम ना हो जाएं। ऐसी उत्तर प्रदेश सरकार ने बाल अधिकारों की घोषणा की है, तो इसके पॉइंट मुझे नहीं लगता कि मुझे बताने पड़ेंगे। सेम वैसे ही पॉइंट है क्या, छः से चौदह वर्ष की आयु तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्राप्त कराना, एक से आठ तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य पुस्तकें प्राप्त कराना, उनको पाठ्य सामग्री निःशुल्क देना, मिलती भी है बच्चों को बुक्स सारी क्या है फ्री में दी जाती हैं ना स्कूलों में, जो भी आपके प्राइमरी और जो जूनियर वाले स्कूल होते हैं सब में फ्री दी जाती हैं। नेक्स्ट आपका क्या आता है, शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े विकास खंडों में कक्षा पाँच तक सभी छात्राओं को निःशुल्क यूनिफॉर्म प्रदान कराना, ये भी मिलता है आजकल, स्वेटर वगैरह खूब बांटे जाते हैं, तो ये पॉइंट्स आप देखते हुए भी आ रहे हैं, तो यही सब आपको करना भी है।
नेक्स्ट क्या होता है, मिड डे मील कार्यक्रम चल रहा है ना, तो वह वो पॉइंट भी आप लिख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में या फिर प्राथमिक विद्यालयों में प्रतिदिन मध्याह्न भोजन या मिड डे मील भोजन प्रदान कराना, ठीक है। इस तरीके से आप कई सारे पॉइंट्स पर बता सकते हैं। नेक्स्ट आपका नोट पॉइंट है, ये जो जो भी सन वाले पॉइंट है ना उन पर ज़्यादा गौर करिएगा, क्योंकि वो क्या है, वो आपकी सीधे सीधे सन है और डेट है, वो आपको याद करनी पड़ेंगी। बाकी किस में क्या पॉइंट करने, थोड़ी सी रूपरेखा बना लो और अपने आप लिख देना। क्या क्या संबंध चल रहे हैं उत्तर प्रदेश में, क्या चल रहा है बच्चों को लेकर, क्या क्या अधिकार दिए गए हैं उनको विद्यालय वगैरह में, वो सारे आप लोगों ने खुद नोटिस किया होगा। आप लोग टीचिंग पर गए हैं, आप लोगों ने खुद देखा होगा बच्चों को क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, क्या क्या होता है उनकी पूरी दिन दिनचर्या में वहाँ पर, सब कुछ वहाँ पर। अब तो क्या है, बच्चों को काफ़ी सारे विटामिन वगैरह, कैल्शियम वगैरह की गोलियाँ भी दी जाती हैं, आयरन वगैरह की, सब कुछ आप लिख सकते हो कि इतना सब दिया जा रहा है उनको, क्या पोषक तत्वों की कमी ना हो। आते नेक्स्ट, बाल श्रम निषेध अधिनियम आपका 1986 में आया था और बाल विवाह निषेध अधिनियम आपका 2006 में आया था, यानी कि बाल श्रम निषेध मीन्स नहीं होना, रोकना उसको, ठीक है। आगे आते हैं बाल अधिकार से के संबंध में जो भी संरक्षण संविधान से प्राप्त है, संवैधानिक संरक्षण जो प्राप्त है उनको देख लेते हैं। पहला है आपका अनुच्छेद तेईस। अनुच्छेद तेईस है आपका बालात श्रम, यानी कि बालात श्रम का मतलब होता है, देखो अनुच्छेद तेईस में इसलिए यहाँ पर लिखा मैंने कि तेईस और चौबीस एक जैसे हैं। अनुच्छेद चौबीस में आपका बाल श्रम निषेध अधिनियम है, यानी कि ये अनुच्छेद आपका कहता है कि बच्चे जो चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं उनको हम कारखानों में या फिर किसी अन्य कार्य में नहीं लगा सकते। और जो अनुच्छेद तेईस है वो बालात श्रम का है। बालात श्रम हमारा ये कहता है कि इस अनुच्छेद के अनुसार कोई भी मानव का व्यापार या उसको बेगार का मतलब होता है कि ज़बरदस्ती उससे काम कराना और काम कराने के बाद उसको पैसे ना देना, ठीक है, ये आता है आपका बेगार में। तो किसी भी मानव का व्यापार और बेगार दंडनीय अपराध है, ज़बरदस्ती उससे काम नहीं करा सकते और बिना पैसे के उससे काम नहीं करा सकते। अगर मान लो कोई व्यक्ति काम करेगा तो हमें उसका उतना पे करना भी पड़ेगा, ठीक है। और उसका मानव का व्यापार तो वैसे ही दंडनीय अपराध है। और चौबीस में क्या है, चौबीस में आपका बाल श्रम आता है, इसको ध्यान रखना, उल्टा मत कर देना। बाल श्रम, बालाश्रम का मतलब है आपका मानव का व्यापार और बाल श्रम का मतलब है बच्चों का व्यापार, यानी कि बच्चों व्यापार नहीं सॉरी बच्चों से काम कराना वगैरह, श्रम आता है ना, तो बच्चों से जो काम कराना है, चौदह वर्ष से आयु के जो कम बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, उनसे हम काम नहीं करा सकते कारखानों वगैरह में या फिर कहीं भी काम कराएंगे तो दंडनीय अपराध है वो। नेक्स्ट आते हैं निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से एक क्वेश्चन आता ही आता है, सीधे सीधे पूछा जाता है कि निःशुल्क एवं बाल अनिवार्य शिक्षा में क्या क्या पॉइंट्स आपके दिए गए हैं। तो पहले इसको समझ लीजिए कि सबसे पहले जो आपका निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा की बात की गई थी वो आपकी बात की गई थी अनुच्छेद 45 में। और अनुच्छेद 45 आपके क्या है, डीपीएसपी है, नीति निदेशक तत्व है। नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत अनुच्छेद 45 में निःशुल्क एवं बाल शिक्षा की बात की गई थी, वही लिखा है, देश में इस संविधान के लागू होने के समय दस वर्ष के अंतर्गत सभी बच्चों के लिए जब तक कि वे चौदह वर्ष की आयु पूर्ण ना कर लें, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का प्रयास करेगा, देश प्रयास करेगा। और ये किसके अंतर्गत बात थी? डीपीएसपी के अंतर्गत अनुच्छेद 45 में। बाद में अब देखो डीपीएसपी क्या होते हैं, ये राज्य के ऊपर होते हैं कि वो लागू करे या नहीं करे, ठीक है। लेकिन अब जब राज्य लागू नहीं करेगा तो स्तर क्या होगा, बिगड़ता जाएगा बच्चों की पढ़ाई लिखाई का। तो उसके लिए क्या किया गया, इसको एक कानून बना दे, इसको और अच्छे से एक नियम ले आए, अधिनियम ले आए, तो ये जो चीज़ है वो बहुत अच्छे से चलेगी। उसी के लिए आगे क्या किया गया, छियासीवें संविधान संशोधन, छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा इसी को, इसी वाला जो नियम था अनुच्छेद 45, वो अनुच्छेद 45 में भी है वो बात। और उसके बाद वो बात कहाँ कह दी गई, 6 से 14 वर्ष के तक की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना जो है वो आपका किस में आ गया, अनुच्छेद 21 का। और अनुच्छेद 21 का आपके क्या है, मौलिक अधिकार हैं। मौलिक अधिकार सभी को प्राप्त है, हर नागरिक को प्राप्त है। तो उन मौलिक अधिकार के अंतर्गत अनुच्छेद 21 का में आपका ये बात फिर से कह दी गई कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्राप्त होगा। और कौन सा संविधान संशोधन था आपका, छियासीवां संविधान संशोधन था। आपसे ये क्वेश्चन दोनों इंपॉर्टेंट है जो रेड पेन से लिखे हैं, आपसे पूछे जा सकते हैं कि अनुच्छेद 21 का कौन से संविधान संशोधन में जोड़ा गया, तो छियासीवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार कौन से मौलिक अधिकार में प्राप्त है, तो वो अनुच्छेद 21 का मौलिक अधिकार में प्राप्त है। और नीति निदेशक तत्व की बात करें तो वहाँ पर अनुच्छेद 45 हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या है, इस अधिकार को प्रभावी बनाने के लिए संसद ने क्या किया, 4 अगस्त 2009 को बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 पारित किया। यानी कि इसी को और प्रभावी बनाने के लिए 4 अगस्त 2009 को फिर से एक अधिनियम पारित कर दिया गया, जो अधिनियम आपका क्या बोला गया, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009। और ये अधिनियम जो आपका प्रकाशित हुआ होगा राजपत्र वगैरह में सब कुछ, वो आपका प्रकाशित हुआ था 27 अगस्त 2009 को। इस भार इसे भारतीय राजपत्र में प्रकाशित कर दिया गया। इस अधिनियम में सात अध्याय और अड़तीस खंड है। बस इतना आपसे पूछा जा सकता है। क्या क्या लिखा गया है वो सब सारे अधिकार आपके इस तरीके से दिए होंगे। खंड दो में आपका क्या है, जो आपका इंपॉर्टेंट खंड है, बस वही मैंने बताया था आपको, मतलब लिखवा दिया था सर ने कि खंड दो में आपके चार प्रकार के स्कूल बताए गए हैं। सरकार द्वारा स्थापित स्कूल, अनुदान अनुदान द्वारा प्राप्त स्कूल, यानी कि कुछ ऐसे स्कूल होते हैं ना जिसको सरकार थोड़ा सा संरक्षण देती है, प्राइवेट स्कूल होते हैं जिनको अर्ध सरकारी स्कूल बोला जाता है, और कुछ ऐसे होते हैं जिन अनुदान न पाने वाले वो पूरे के पूरे प्राइवेट स्कूल होंगे, और विशेष श्रेणी के स्कूल में आपके नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय आ जाते हैं। क्लियर हो गई बात? क्या क्या पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं पहले कि निःशुल्क और जो अनिवार्य शिक्षा का अधिकार था संविधान में सबसे पहले कहाँ वर्णन था? अनुच्छेद 45 डीपीएसपी में। इसके बाद कौन सा संविधान संशोधन हुआ था कि वो मौलिक अधिकार बन गया? तो छियासीवां संविधान संशोधन अनुच्छेद 21 का में वो मौलिक अधिकार बन गया। उसके बाद आपका 4 अगस्त 2009 को एक अधिनियम पारित कर दिया गया था उसी के लिए, और वो आपको प्रकाशित बाद में कर दिया गया। अब आते हैं इस अनुच्छेद से संबंधित या इस अधिनियम की प्रमुख बातें क्या हैं। ये बातें आपकी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपसे पूछी जा सकती है कि कौन कौन से पॉइंट है। तो फर्स्ट पॉइंट तो यही होगा क्योंकि ये क्या है, बाल शिक्षा का अधिकार है। तो 6 से 14 वर्ष के अंतर्गत के आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। ये पॉइंट हो गया। इसके बाद नेक्स्ट सेकंड पॉइंट क्या होगा, प्राथमिक शिक्षा को पाने व पूरा करने के लिए किसी भी बच्चे को किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं देना पड़ेगा। शुल्क देने की कोई आवश्यकता नहीं, फ्री में पढ़ेंगे तो क्या है, शुल्क देना ही नहीं। जब निःशुल्क अधिकार है तो शुल्क वैसे ही नहीं देना पड़ेगा। आगे आते हैं, बच्चों को ना तो प्रवेश के लिए रोका जाएगा और ना ही शिक्षा पूरी होने तक निकाला जाएगा। ये भी बच्चों को अधिकार है कि अगर कोई बच्चा फर्स्ट या सेकंड क्लास में पढ़ने गया तो ऐसा नहीं है कि टीचर उसे बीच में ही निकाल दे, फर्स्ट क्लास के बीच में ही निकाल दे रहा है, नहीं। और ना ही उसको एडमिशन लेने से रोक सकेंगे, कोई टीचर नहीं रोक सकता, ना ही कोई प्रिंसिपल। नेक्स्ट क्या है, बच्चे को एक स्कूल से दूसरे स्कूल में स्थानांतरण का अधिकार होगा। ठीक है, जो हम लोग टीसी लेकर जाते हैं ना, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, वो वही होता है कि आप एक स्कूल से दूसरे स्कूल में टीसी के माध्यम से जा सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, यदि बच्चा छः वर्ष की आयु पर किसी कक्षा का कक्षा में प्रवेश नहीं ले पाता तो उसके बाद बच्चा जिस आयु का, मान लो सात या आठ वर्ष का है और जिस कक्षा के वो अनुरूप होगा उसको उस कक्षा में प्रवेश दे दिया जाएगा। क्लियर। इसके बाद नोट पॉइंट है कि शिक्षा को 1976 में समवर्ती सूची में स्थान दे दिया गया है। इसका मतलब क्या होगा, समवर्ती सूची में आपके वो चीज़ें आती हैं जो केंद्र और राज्य जिन पर दोनों कानून बनाएंगे मिलकर, केंद्र भी बना सकता है और राज्य भी बना सकता है। तो शिक्षा जो है वो आपकी क्या है, समवर्ती सूची का विषय है, यानी कि इस पर केंद्र को भी अपना कानून बनाने का अधिकार है और राज्य को भी अपना कानून बनाने का अधिकार है। तो ये सारे पॉइंट्स इजी थे, आप आराम से लिख सकते थे। आगे बढ़ते हैं, स्वतंत्रता से पूर्व शिक्षा आ जाएगी आपकी। तो स्वतंत्रता से पूर्व शिक्षा क्या थी, यानी कि हमारा देश क्या था, ब्रिटिश का गुलाम था ना, यानी कि अंग्रेज वगैरह हम पे शासन कर रहे थे। तो उस टाइम शिक्षा की स्थिति बहुत ही दयनीय थी। तो उस टाइम हुआ क्या, जब जो ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी तो उसके साथ क्या मिशनरियाँ वगैरह आने लगी धीरे धीरे। तो सन उन्नीस सोलह सौ ईस्वी में स्थापित British East India company Bharat में व्यापार करने आई थी। उस टाइम धीरे धीरे क्या हुआ, प्रारंभ में कंपनी का उद्देश्य केवल व्यापार करने का ही था, लेकिन बाद में कंपनी क्या करने लगी, सोचने लगी कि हम अपने धर्म का भी प्रचार करने लगे। वो ईसाई थे तो अपने धर्म का प्रचार करना भी उन्होंने जरूरी समझा। उन दिनों में क्या हुआ, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रतिद्वंदी अपने धर्म का प्रचार कर रहे थे, अतः इंग्लैंड से मिशनरियों को भारत बुला लिया गया। ये मिशनरियाँ ईसाई धर्म की थी, तो इनका मुख्य उद्देश्य क्या बना कि ये ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने लगे। और ईसाई अब धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए है क्या, उनको शिक्षा का सहारा लेना पड़ा। तो इन्होंने अपनी कमांड क्या करी, शिक्षा पर करी। और धीरे धीरे इन मिशनरियों ने क्या किया कि इन मिशनरियों ने कुछ शैक्षिक प्रयास करे, कुछ कहाँ कहीं ना कहीं पर कुछ विद्यालय वगैरह खोले थे। तो वही है आपका इंपॉर्टेंट है कि मिशनरियों ने शैक्षिक प्रयास कौन-कौन से किए थे या क्या-क्या शैक्षिक प्रयास किए थे। तो फर्स्ट पॉइंट है आपका, ब्रिटिश मिशनरियों ने मद्रास, बम्बई तथा बंगाल में अनेक स्कूलों की स्थापना की थी। मिशनरियों ने सन सत्रह सौ उनतीस में कलकत्ता में एक आश्रित विद्यालय खोला था। सन याद नहीं रखनी, मत रखो, सिर्फ ऐसे ही लिख दो कलकत्ता में एक मिश्र सॉरी आश्रित विद्यालय खोला था। इसके बाद क्या किया, इसी प्रकार इन्होंने एक फ्री स्कूल खोला, एक अनाथालय खोला, मतलब अनाथ बच्चों को शिक्षा देने के लिए, और तंजौर और कानपुर में भी एक दानाश्रित आश्रम खोले, सॉरी विद्यालय खोले। यानी कि फ्री में ही, मतलब अब सीधी सी बात है, फ्री में पढ़ा रहे हैं तो कुछ ना कुछ वो अपने धर्म का ही सीधे सीधे बताएंगे, हम लोगों के ऊपर कोई वो नहीं है, क्योंकि वो प्रचार प्रसार किसका करना चाह रहे थे, अपने ईसाई धर्म का। नेक्स्ट आपका सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोनों कलकत्ता मदरसा और बनारस संस्कृत विद्यालय। पूछा जाता है कलकत्ता मदरसा की मदरसा की स्थापना कब की गई और किसने की, पूछा ही जाएगा सीधे सीधे। और इसकी स्थापना करने का उद्देश्य क्या था, तीनों क्वेश्चन आपके अभी तक आ चुके हैं। तीन क्वेश्चन बने इसी एक ही पॉइंट से, तीन क्वेश्चन आपके बन गए कि कलकत्ता मदरसा की स्थापना कब हुई, सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। इसके बाद स्थापना किसने की थी या किसके समय हुई, तो प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स ने कलकत्ता मदरसा की स्थापना की थी। और कलकत्ता मदरसा की स्थापना का मुख्य उद्देश्य था क्या, मदरसा था तो क्या होगा, मुस्लिम बच्चों को राज्य में उत्तरदायी तथा लाभदायक पदों के योग्य बनाना, इसका मुख्य उद्देश्य था। किसका, कलकत्ता मदरसा का। तीन क्वेश्चन क्लियर, तीन में से जो भी आएगा आपका हो जाएगा। अब अब करते हैं बनारस संस्कृत कॉलेज की। तो बनारस संस्कृत कॉलेज, इससे भी तीन आपके प्रश्न बने बनेंगे कि इसकी स्थापना कब की गई, किसने की और इसकी स्थापना का उद्देश्य क्या था। संस्कृत कॉलेज है, यानी कि अब यहाँ पर आप समझ सकते हैं धर्म की बात हो रही है, एक हिंदू के लिए कॉलेज हो गया, एक मुस्लिम के लिए हो गया। यानी कि देखो जो आपके ब्रिटिश आए थे उनका काम क्या था, फूट डालो राज्य करो। तो और वो ये चीज़ उन्होंने पकड़ ली थी कि धर्म में जैसे हम विघटन कर देंगे तो हम हमें राज्य करना आसान हो जाएगा। ऐसे ही वो जो भी राजा थे ना, उन राजाओं के बीच भी मतभेद पैदा करते रहे, फूट डालते रहे और धीरे धीरे अपना प्रभुत्व स्थापित करते रहे थे वो। तो बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना कब हुई, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुई। किसने की थी, जोनाथन डंकन के समय में हुई, इन, इन्होंने सॉरी जोनाथन डंकन ने स्थापना की थी। और इस संस्कृत कॉलेज की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था, हिंदू जनता का प्रेम प्राप्त करना। वही बात मैंने कही ना, हिंदुओं को आकर्षित करना, तो हिंदू जनता का प्रेम प्राप्त करना, हिंदू धर्म और परंपराओं की रक्षा करना और न्यायाधीशों की सहायता के लिए योग्य हिंदुओं को शिक्षित करना। क्योंकि न्यायालय जो होते थे, कोर्ट वगैरह, वहाँ पर जो जज बैठते थे वो ब्रिटिश होते थे। अब उन जज, वो जज तो ब्रिटिश है, उन जज की बस मदद करने के लिए, थोड़ा बहुत उनको बताने के लिए नीचे जो जज बैठे होते थे या जो भी वो नीचे होते थे उनके साथ में सहयोग के लिए, वो सारे क्या होते थे, भारतीय होते थे और उनको कम वेतन पर रखा जाता। तो वह उन लोगों को तैयार करने के लिए इस तरीके के स्कूलों की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट आते हैं फोर्ट विलियम कॉलेज, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। इससे सीधे आपका प्रश्न, देखो आपके छः प्रश्न वहाँ से क्लियर हो गए, उन छः में से कोई ना कोई आपका एक से दो प्रश्न मिल जाएगा आपको।
फोर्ट विलियम कॉलेज, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना 1800 ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली ने की थी। दो दो क्वेश्चन आपके यहाँ से क्लियर हो गए। इस तरीके से पढ़ा करो। देखो हेडिंग में लिखा है, लेकिन हेडिंग में क्वेश्चन आपके दो आ रहे हैं। सन पूछेगा या स्थापना पूछेगा, पूछेगा ही पूछेगा, और किसने स्थापना की वो भी पूछेगा, और इसका उद्देश्य क्या है वो आपसे क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट आते पूना संस्कृत कॉलेज। तो पूना संस्कृत कॉलेज का क्या है, सन 1821 में पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना हुई थी और किसने की थी, पूना के रेजिमेंट एल्फिस्टन ने पेशवा के दक्षिण कोष की सहायता से पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी। किसने, एल्फिंस्टन ने 1821 ईस्वी में पूना संस्कृत कॉलेज की स्थापना की और यहाँ पर लॉर्ड वेलेजली ने 1800 ईस्वी में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। मिशनरी स्कूलों की विशेषताएं क्या थी, तो पहली विशेषता तो यही हो जाएगी कि इसमें ईसाई धर्म की शिक्षा देने के लिए खोले गए थे। तो ईसाई धर्म की शिक्षा क्या होगी, अनिवार्य रूप से दी जाती थी। बच्चों को पुस्तकें व लेखन सामग्री निःशुल्क प्रदान की जाती थी। आपने शायद अगर देखा हो तो जितने भी मैंने शैक्षिक प्रयास कराए थे उसमें सारे क्या थे, दानाश्रित या आश्रित, इस तरीके के विद्यालय खोले थे। तो सीधी सी बात है वो क्या करेंगे, निःशुल्क चीज़ें प्रदान करेंगे, फ्री में चीज़ें प्रदान करेंगे। नेक्स्ट क्या है, आधुनिक शिक्षा विधियों का यूज़ किया जाता था। वो सीधी सी बात दूसरे देश से आए हैं तो वो अपने यहाँ की चीज़ें लगाएंगे ना, और हमारे लिए वो क्या होगी, आधुनिक लगेंगी। तो आधुनिक शिक्षण विधियों का प्रयोग करते थे। कक्षा शिक्षण प्रारंभ करने का श्रेय इन्हीं को जाता है। और नेक्स्ट क्या है, इन्होंने भारतीय एवं अंग्रेजी भाषाओं के साथ साथ इतिहास, भूगोल, गणित, विज्ञान और व्याकरण की शिक्षा भी दी जाती थी इन स्कूलों में। और ईसाई धर्म का तो अनिवार्य था ही, और बच्चों को अंग्रेजी पढ़ना भी अनिवार्य था। दो चीज़ें अनिवार्य थी, एक तो ईसाई धर्म की शिक्षा, दूसरा अंग्रेजी पढ़ना अनिवार्य था। और बाकी तो इसमें हिंदी, गणित और आपका क्या कहते हैं इतिहास, भूगोल, विज्ञान सभी की जानकारी दी जाती थी। पुस्तकें और लेखन सामग्री निःशुल्क दी जाती थी और कक्षा शिक्षण प्रदान करने का श्रेय इन्हीं को दिया जाता है। नेक्स्ट आपके आते चार्ल्स ग्रांट। इनको हम भारतीय आधुनिक शिक्षा का जनक जनक या जन्मदाता भी मानते मानते हैं। तो ये आपके इंपॉर्टेंट चार्ल्स ग्रांट, इनके शैक्षिक प्रयास आपसे पूछे जा सकते हैं दो नंबर में। तो चार्ल्स ग्रांट को क्या है, भारत भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता माना जाता है। ग्रांट ने अपनी पुस्तक में कहा है, अज्ञानता का विनाश करने के लिए एकमात्र उपाय क्या है, शिक्षा है। हमारे अंदर अज्ञानता है तो इसका जो भी उसको दूर कर सकते हैं तो किसके द्वारा, शिक्षा के माध्यम से कर सकते हैं। ग्रांट ने भारत में शिक्षा के प्रयास पर अधिक जोर दिया। उन्होंने भारत में विदेशी पौधे रोपने का कार्य किया। शिक्षा पर जोर दिया था, चाहे भले ही विदेश की शिक्षा पर जोर दे रहे हैं अपने भारत में, लेकिन वो कर क्या रहे हैं, हमको ये तो बता रहे हैं कि शिक्षा ज़रूरी है। उस टाइम पे ये था कि लोग बहुत कम शिक्षित थे, तो कोई हमको बस इतना बताए कि हमें शिक्षा प्राप्त करना ज़रूरी है, भले वो विदेश की आ रही है। जो विदेशी लोग आए हैं उन्होंने जो जोर दिया है उससे क्या हमारा भी तो फ़ायदा हुआ है। हम शिक्षा की तरफ प्रेरित हुए, बढ़ना शुरू किया हमने कि हमको भी पढ़ना है, सीखनी है चीज़ें।
ठीक है, तो ग्रांट के पांच सूत्री योजना जो उन्होंने प्रस्तुत की थी वो इंपॉर्टेंट है। पांच सूत्री योजना इन्होंने प्रस्तुत की थी, क्या क्या थी? भारत में विद्यालयों की स्थापना करना या स्थापना की जाए, अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा प्रदान करना, अंग्रेजी साहित्य की शिक्षा देना, ईसाई धर्म का प्रचार करना और पाश्चात्य ज्ञान को, ज्ञान और विज्ञान का प्रसार करना। ये पांच पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना, जो विदेशी लोग आए हैं वो सिर्फ अपना फ़ायदा देख रहे थे, अपने देश का फ़ायदा देख रहे थे, अपने देश की चीज़ों का प्रचार प्रसार करना चाह रहे थे और हमको वैसा ही बनाना चाह रहे थे। बस वहाँ से हमने कुछ चीज़ें सीखी, उनकी कुछ चीज़ें ली, वहाँ से प्रेरित हुए और आगे बढ़ गए और तभी हम क्या हुए, आज़ादी की तरफ आ पाए हैं, मतलब आज़ाद भी हो पाए हैं। आगे बढ़ते हैं सन 1813 का आज्ञा पत्र और फिर आपको मिलेगा 1833 का आज्ञा पत्र। इसके बाद आ जाएगा प्राच्य पाश्चात्य विवाद। तो सन 1813 का जो आज्ञा पत्र है वो आपका क्या कहता है? 1813 के आज्ञा पत्र में भारतीय साहित्य के पुनरुत्थान, उन्नति व भारतीय विज्ञान के प्रोत्साहन के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए की धनराशि को व्यय करना निर्धारित किया गया था कि हर साल भारतीय साहित्य का जो पुनरुत्थान होगा या उसको फिर से आगे बढ़ाना, आगे ले जाने के लिए और भारतीय विज्ञान के लिए उसकी उन्नति के लिए हम हर साल एक लाख रुपए दिया करेंगे। कौन? जो भी गवर्नर जनरल वगैरह थे उनका ये सब था। एक लाख की धनराशि व्यय की जाएगी भारतीय साहित्य और भारतीय विज्ञान पर, उसकी उन्नति को लेकर। लेकिन अभी हुआ क्या, ये धनराशि किस प्रकार से व्यय की जाएगी इसका कुछ नहीं आया था कि ये किस कैसे आ, मतलब किन साहित्य पर कितनी व्यय, अंग्रेजी साहित्य भी उस टाइम चल रहा था तो कौन से साहित्य पर कितनी व्यय करनी, ऐसा कुछ नहीं दिया गया था। तो इस धनराशि के व्यय को लेकर दो विचारधाराएं सामने आई, एक थी आपकी प्राच्य विचारधारा और दूसरी थी पाश्चात्य विचारधारा। पाश्चात्यवादी कौन थे? तो पाश्चात्यवादी विचारधारा के अनुसार भारत में यूरोपीय ज्ञान व सभ्यता का प्रचार अंग्रेजी माध्यम से किया जाए, ये प्राच्यवादी कहते थे। जबकि सॉरी पाश्चात्यवादी, पाश्चात्य मतलब विदेश के समझ लो, ऐसे मान लो पाश्चात्य यानी कि विदेश के। और प्राच्यवादी क्या कहते थे कि जो शिक्षा का प्रचार प्रसार हो वो किसके में, किसमें हो, भारतीय साहित्य में हो और हमारी क्षेत्रीय भाषाओं में हो। हम लोग किससे जुड़े हुए हैं, हम सबकी क्या है, एक मदर टंग है, हमको चीज़ें उसमें ज़्यादा समझ समझ में आएंगी अपेक्षाकृत अंग्रेजी या और किसी विदेशी भाषा में समझाई जाएँ तो। तो प्राच्यवादियों का ये कहना था। वहाँ पर एक लाख की धनराशि दी गई भारतीय साहित्य के लिए, पर ये तो नहीं बताया ना कि किस तरीके से खर्च करना है, अंग्रेजी साहित्य पर कितनी की जाएगी या उसके ज्ञान के प्रचार प्रसार के लिए इतनी देनी है उतनी देनी, ये कुछ नहीं दिया। तो दोनों में विवाद हो गया। ये अपने के लिए करना चाह रहे थे, प्राच्यवादी चाह रहे थे इस तरीके से करो। बस इतना याद रखना है कि प्राच्यवादी किस तरीके से करना चाह रहे थे। प्राच्यवादी चाह रहे थे कि भारतीय साहित्य को मातृभाषा में पढ़ाया जाए और पाश्चात्यवादी चाह रहे थे कि इसमें क्या है, यूरोपीय ज्ञान और सभ्यता का प्रचार प्रसार और अंग्रेजी साहित्य, सॉरी अंग्रेजी माध्यम से उस चीज़ को, शिक्षा को दिया जाए।
इनका था कि क्षेत्रीय माध्यम से या क्षेत्रीय भाषा के माध्यम से दिया जाए और पाश्चात्य वालों का था अंग्रेजी माध्यम से दिया जाए। तो यही जो विवाद पड़ा आपका वो प्राच्य पाश्चात्य विवाद के नाम से फेमस हुआ, इंपॉर्टेंट है आपका। वही लिखा है 1813 के आज्ञा पत्र में शिक्षा के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए की धनराशि व्यय हेतु निर्धारित की, परंतु स्पष्ट नहीं किया कि यह किस प्रकार से खर्च की जाएगी, जिससे शिक्षा के क्षेत्र में दोनों विचारधाराओं में विवाद प्रारंभ हो गया और इसी विवाद को हमने क्या नाम दिया, प्राच्य पाश्चात्य विवाद नाम दिया गया है। अब आता है सन 1833 का आज्ञा पत्र। ये आपका कितने 20 साल बाद आया और तब तक आपका क्या चलता रहा था, प्राच्य पाश्चात्य विवाद चलता रहा 20 साल तक। सन 1833 में कंपनी के आज्ञा पत्र पर पुनः विचार करने का समय आया। हर 20 साल बाद ये विचार करती थी कंपनी और करती क्या थी, कुछ ना कुछ उसमें चेंज कर देती थी, जैसा भी समय के अनुसार हुआ या जो भी उन्होंने कोई समितियाँ वगैरह बैठाई थी और उनसे कुछ भी अगर उन्हें निष्कर्ष निकल के आया है तो वो थोड़ा सा हल्का सा उसमें बदलाव कर देती थी। तो जब विचार करने का समझ में समय आया तो उस टाइम ब्रिटिश सरकार भारत में शिक्षा की मंद प्रगति से असंतुष्ट थी और उसने क्या किया, 1833 के नए आज्ञा पत्र नया आज्ञा पत्र जारी किया और, और उसमें कुछ बदलाव किए थे। उसकी बातें कुछ इस तरीके से हैं। शिक्षा का जो अनुदान था वो 1 लाख से बढ़ाकर 10 लाख कर दिया गया। कोई भी भारतीय तथा सम्राट, कोई भी प्रजाजन अपने धर्म, जन्म स्थान, वर्ग, वर्ण के आधार पर कि, किसी भी स्थान व पद को प्राप्त करने से नहीं रोका जाएगा। मतलब वही जाति, वर्ग, स्थान, धर्म, इन सब का विभेद नहीं किया जाएगा। उसके हिसाब से उनको कोई भी पद या कुछ भी स्थान प्राप्त करने से नहीं रोकेंगे। बंगाल की सरकार का प्रभुत्व अन्य प्रांतों की सरकारों पर होगा, ये पॉइंट एक दे दिया गया। आगे बढ़ते हैं, गवर्नर जनरल की काउंसिलिंग में एक कानूनी और सदस्य और बढ़ा दिया गया। जो सदस्य आपका पहला सदस्य, एक कानूनी सदस्य जो बना था वो कौन थे, लॉर्ड मैकाले। अब इसके बाद आपके कौन आ जाएंगे, लॉर्ड मैकाले। तो लॉर्ड मैकाले देखिए, लॉर्ड मैकाले का विवरण पढ़ते हैं, उनकी शिक्षा नीति आपकी आ जाएगी। ये आपकी शिक्षा नीति फर्स्ट पेपर में भी दी है। लॉर्ड मैकाले, वुड, अब सब आपके फर्स्ट पेपर वाले आने वाले हैं कुछ कुछ। तो लॉर्ड मैकाले क्या थे, प्रथम विधि सदस्य थे, प्रथम कानून सदस्य थे। मैकाले को जन शिक्षा समिति का अध्यक्ष बनाया गया था। मैकाले से चार्टर एक्ट आपका जो 1813 का जो था ना, उसके विषय में परामर्श मांगा गया था। विवाद चल रहा था ना जो प्राच्य पाश्चात्य। और इसके बाद जो मैकाले थे, इन्होंने 2 फरवरी 1835 में, कब, 2 फरवरी 1835 को अपना एक परामर्श जो भी उस समय जो आपके गवर्नर जनरल थे विलियम बेंटिक, उनको सौंपा और इन्होंने पाश्चात्य शिक्षा के पक्ष में अपना निर्णय दिया था। जो विवाद प्राच्य और पाश्चात्य का चल रहा था, इन्होंने पाश्चात्य के संबंध में अपना डिसीजन मतलब निर्णय सुनाया था और उनका विवरण पत्र कुछ इस तरीके से आपका दिया गया है सामने। इन्होंने कहा था 1 लाख रुपए की धनराशि व्यय करने के लिए सरकार पर कोई प्रतिबंध नहीं है, वह इसे अपनी इच्छा अनुसार खर्च कर सकती है। साहित्य शब्द का अर्थ इन्होंने बताया कि अंग्रेजी साहित्य से है, हिंदी और अरबी भाषा, अरबी और संस्कृत साहित्य से कोई संबंध नहीं है उसका। जो भी साहित्य वर्ड वहाँ पर जो यूज किया गया था 1813 के आज्ञा पत्र में, उसी का ही इन्होंने क्या किया था, उसी के ही संबंध में अपना दिया था डिसीजन। भारतीय विद्वान का तात्पर्य ऐसे विद्वान से है जो जॉन लॉक के दर्शन और मिल्टन की कविताओं से परिचित हो। मतलब भारत का कोई विद्वान है तो वो ऐसा विद्वान होगा, उसको विद्वान कहा जाएगा जो जॉन लॉक के दर्शन और मिल्टन की कविताओं से परिचित हो। भारतीय साहित्य पे कोई फोकस नहीं था यहाँ पर। और नेक्स्ट आते हैं देसी भाषाओं को इन्होंने क्या कहा, देसी भाषाओं के लिए कोई स्थान नहीं क्योंकि वो भाषाएँ अविकसित और गंवारू हैं और अंग्रेजी ही मेन है, अंग्रेजी ही नवजागरण का एकमात्र साधन है। मतलब मैकाले ने टोटल एक तरीके से बोला जाए तो अंग्रेजी साहित्य और अंग्रेजी शिक्षा पर ही जोर दिया था। आगे बोलते हैं, इन्होंने एक बात कही थी जो शायद आपसे पूछी जा सकती कि यह कथन किसका है, तो मैकाले ने बोला था कि अंग्रेजी साहित्य जो है वो ज़्यादा श्रेष्ठ है, किसकी अपेक्षा, हिंदी, अरबी या संस्कृत साहित्य की अपेक्षा। तो इन्होंने कहा था कि एक अच्छे यूरोपीय पुस्तक पुस्तकालय की एक अलमारी के बराबर ही समस्त संस्कृत और अरबी का साहित्य है। मतलब एक अच्छा पुस्तकालय अगर यूरोपीय है तो उसकी एक अलमारी के बराबर ही संस्कृत और फारसी के सारे साहित्य है, अरबी की। अब इनका योगदान असल में हुआ क्या, इन्होंने जितनी भी बातें कहीं पर इन्होंने शिक्षा पर जोर दिया था मैकाले ने, तो इसी वजह से हमारी शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ा या हम कैसे प्रेरित हुए, तो वही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि भारतीय शिक्षा में मैकाले का क्या योगदान है। तो मैकाले को भारतीय शिक्षा का अग्रदूत माना जाता है। क्यों? क्योंकि उसने दे, देसी साहित्य की निंदा की थी, पर वहीं उसने क्या किया था, विकास के लिए कुछ प्रयास भी किए, कुछ सिफारिशें भी की थी। देखो, उसने अंग्रेजी साहित्य के लिए तो कहा ही कहा है और हमारे हमारे साहित्य की निंदा की है, पर ये तो कहानी पढ़ाई के लिए मना किया हो, बस थोड़ा बहुत उसने विकास, थोड़ा बहुत जोर दिया है। और आपको पता है उस समय की जो स्थिति थोड़ा थोड़ा करते करते धीरे धीरे क्या हुआ, हम आगे की तरफ बढ़ते गए। और कोई आए, जब हमने और जोर डाला तो जब और कोई नया आएगा तो फिर वो हमारी बात फिर से थोड़ी मानेगा, फिर और कोई आएगा फिर थोड़ी मानेगा। इस तरीके से क्या होगा, हमारे जो भी हम पॉइंट चाहते थे वो सारे होते गए आगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, वह पहला अंग्रेज विद्वान था जिसने प्राच्य पाश्चात्य विवाद को समाप्त कर दिया गया था। हालांकि ये फिर से उठ गया था विवाद, पर अभी क्या है, अभी विवाद ये दब गया था या समाप्त हो गया था। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, मैकाले के विवरण पत्र ने भारत के लिए प्राच्य पाश्चात्य ज्ञान विज्ञान के द्वार खोल दिए। अंग्रेजी शिक्षा ने भारतीय जनता में समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व की भावनाएं उत्पन्न करके उन्हें रा, उनमें राजनीतिक जागृति उत्पन्न कर दी। ये पॉइंट आपका सबसे इम्पॉर्टेंट है कि बच कि जब लोगों को, यानी कि भारतीय लोगों को जब अंग्रेजी शिक्षा दी जाने लगी तो भारत के जो लोग हैं उनमें क्या हुआ, सहयोगिता की, समानता की भावनाएँ उत्पन्न होने लगी और वो भावनाएँ धीरे धीरे क्या हुई, राजनीति की तरफ ध्यान जाने लगा और हमारे अंदर क्या हुआ, आज़ादी की भावना उत्पन्न होने लगी, क्रांतियाँ वगैरह फिर धीरे धीरे स्टार्ट होने लगी सब कुछ। नेक्स्ट आते हैं मैकाले की आलोचना या मैकाले की शिक्षा के दोष। तो सबसे पहला तो दोष यही है कि हमारी भाषाओं का अपमान किया था, तो इस विवरण पत्र में भारतीय भाषाओं का अपमान किया गया, ये आपका दोष हो ही जाएगा सीधे सीधे। नेक्स्ट क्या है, मैकाले की दृष्टि में संपूर्ण साहित्य निकृष्ट या बेकार था, संपूर्ण भारतीय साहित्य। मैकाले ने विदेशी भाषा के माध्यम से पाश्चात्य सभ्यता को प्राप्त करने का या थोपने का प्रयास किया है। हमारे ऊपर केवल अंग्रेजी साहित्य का ही बोझ डाला है कि अंग्रेजी माध्यम में शिक्षा प्राप्त करो, पाश्चात्य माध्यम में। और मैकाले ने भारत में ऐसा वर्ग मैकाले बनाना चाहता था जो क्या हो, रक्त में और वर्ण में तो भारतीय हो, पर उनकी जो सोच हो, उनकी जो कार्य करने का जो तरीका हो, वो सारा क्या हो जाए, अंग्रेजी हो जाए। यानी कि वो एक तरीके से आप ऐसा बोलो कि भारतीय हों पर बन जाए क्या, विदेशी। यानी कि जो भी वो कार्य करेंगे, डिसीजन लेंगे, निर्णय लेंगे, क्योंकि पता है जब पढ़ें शिक्षा देंगे तो धीरे धीरे क्या होंगे, ये किसी ना किसी अधिकारी पद पर जाएंगे, कहीं जज के समर्थक बनेंगे, तो वो जो समर्थन दें या जो भी वो भाषा बोलें, जो भी वो निर्णय लें, वो सब क्या करें, वो विदेशी यानी कि उन लोगों के तरीके का ही लें। नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है निस्यंदन का या छनाई का सिद्धांत। ये पॉइंट आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तैयार कर लेना। ये आपका फर्स्ट पेपर में भी पूछा जा सकता है, सेकेंड में तो है ही आपका इंपॉर्टेंट। तो जो निस्यंदन का सिद्धांत था ये आपका दिया था मैकाले ने। किसने दिया था? सबसे मैकाले ने दिया था ये वाला। इस निस्यंदन का मतलब होता है आपका अंग्रेजी में फिल्ट्रेशन। ये इसका हिंदी का अर्थ है छनाई, यानी कि छानना, छानने की प्रक्रिया को बोलते हैं निस्यंदन यानी कि फिल्ट्रेशन। इस सिद्धांत के अनुसार मैकाले ने ये कहा था कि शिक्षा की व्यवस्था जो है वो क्या करे, केवल उच्च वर्ग के व्यक्तियों के लिए की जाए। ऊपर मतलब जो उच्च वर्ग के व्यक्ति व्यक्ति हैं उनको शिक्षा दी जाए और धीरे धीरे शिक्षा क्या होगी, छन छन के खुद नीचे वाले वर्ग तक पहुंच जाएगी। ये आपका छनाई का सिद्धांत है। मैकाले के अनुसार या इस सिद्धांत के अनुसार शिक्षा की व्यवस्था केवल उच्च वर्ग के व्यक्तियों के लिए की जाए और शिक्षा धीरे धीरे छनकर निम्न वर्ग तक पहुंच जाएगी। यही छनाई का सिद्धांत है। छनाई से तात्पर्य जैसे कोई द्रव पदार्थ है, चाय वगैरह छानते हो ना तो छन छन के नीचे आ जाती है ना, वैसे ही है। शिक्षा के क्षेत्र में छनाई का तात्पर्य समाज के उच्च वर्ग को शिक्षा दी गई और धीरे धीरे कालांतर में वह क्या होगी, निम्न वर्ग तक पहुंच जाएगी। मैकाले के विवरण पत्र के दीर्घकालीन प्रभाव, तो ये सब आप लिख ही सकते हैं जो भी आपने पढ़ा हुआ है। बेंटिंक की शिक्षा नीति आपसे पूछी जा सकती है, तो बेंटिंक की शिक्षा नीति क्या होगी, जब मैकाले ने अपना विवरण पत्र विलियम बेंटिंक को दिया था तो उस विवरण पत्र पर क्या हुआ, बेंटिंक ने अपनी सहमति दर्शाई या सहमति दिखाई और कुछ एक नया विवरण पत्र प्रस्तुत कर दिया, जिसकी प्रमुख बातें कुछ इस प्रकार से थी। प्राच्य विद्यालयों को भंग ना किया जाए तथा उनके शिक्षकों व छात्रों के अब जो वेतन है वो पूरा का पूरा जैसे दिया जाता था वैसे ही दिया जाए, बच्चों को छात्रवृत्ति दी जाए। अभी जो आपका आया था ना कि मैकाले का भारतीय शिक्षा में योगदान, वो पॉइंट यही है कि मैकाले ने भारतीय साहित्य की निंदा तो की थी, पर क्या किया था साथ साथ कि जो चीज़ें चल रही हैं, शिक्षक जो भी पढ़ा रहे हैं, प्राच्य प्राच्य में क्या होता था, क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा दी जाए। उन्होंने ये तो कहा था कि जो भाषा जो जो भी शिक्षा दी जाए वो अंग्रेजी माध्यम में कर दी जाए, लेकिन फिर भी क्या है कि कहीं हद तक अगर कुछ चल रहा है छात्रवृत्ति की व्यवस्था भी की जाए, शिक्षकों को वेतन भी दिया जाए, ये सब बातें भी मैकाले ने बोली थी। तो विलियम बेंटिंक ने वही चीज़ दोहरा दी थी कि प्राथमिक विद्यालय को भंग ना करते हुए उनमें जो भी शिक्षक पढ़ा रहे हैं उनको पूरा का पूरा वेतन दें और उनको जो भी बच्चे हैं उनको छात्रवृत्ति वगैरह दें, ठीक है। और जो भी पुस्तकें जो चल रही हैं उस टाइम वो चलने दें, लेकिन भविष्य में कोई भी पुस्तक छापी नहीं जाएगी। किस भाषा में? प्राच्य भाषाओं में, यानी कि जो भी क्षेत्रीय भाषाएं होंगी, मातृभाषाएं होंगी, उनमें पुस्तकें नहीं छापी जाएं। शिक्षा के लिए स्वीकृत समस्त राशि को भारत में यूरोपीय साहित्य व विज्ञान के प्रचार हेतु अंग्रेजी शिक्षा पर खर्च किया जाएगा, ये बात भी बोल दी। इसके बाद क्या हुआ, इस इस ये भी जो उन्होंने विज्ञप्ति दी थी या जो भी उन्होंने अपना नोटिस दिया होगा, विवरण पत्र दिया होगा, उसके तेरह दिन बाद वो चले गए थे विलियम बेंटिक और नए बन गए हमारे ऑकलैंड। ऑकलैंड बन गए। तो अब ये हुआ क्या, जब जैसे ही विलियम बेंटिंक गए उसके बाद प्राच्यवादी फिर से खड़े हो गए विवाद लेकर अपना, हम पर तो कुछ किया नहीं ये सब करके। तो फिर जब ऑकलैंड आए, इन ऑकलैंड ने अपना फिर से एक नया घोषणा पत्र दे दिया और इसमें भी उन्होंने कुछ चेंजेस किए। वो घोषणा पत्र आपका अठारह सौ उनतालीस में आया हुआ था। ऑकलैंड का घोषणा पत्र देख लीजिए। इन्होंने कहा कि प्राच्य पाश्चात्य विवाद इन्होंने समाप्त कर दिया और उन्होंने जो प्राच्यवादियों की शिक्षा पर व्यय हेतु धनराशि में कुछ वृद्धि कर दी है। उसके बाद योग्य अध्यापकों के वेतन पर जो भी वेतन दिया जाता था वो वेतन देने लगे और संस्कृत व अरबी अरबी भाषा पर व्यय होने के बाद बची हुई धनराशि को अंग्रेजी पर खर्च करने का निर्णय दिया। पॉइंट फिर से समझा देते हैं। पहला क्या किया, प्राच्य पाश्चात्य विवाद फिर से उठ गया था ना बेंटिंक के जाने के बाद, तो वो ख़त्म कर दिया। उसके बाद प्राच्यवादियों की शिक्षा पर व्यय धातु को में वृद्धि कर दी और योग्य अध्यापकों का जो वेतन था वो वैसे का वैसे ही दिया जाने लगा उनको। और संस्कृत व अरबी पर जब धन खर्च हो जाएगा उसके बाद बचा हुआ धन किस पर खर्च किया जाएगा, भारतीय साहित्य पर। तो प्राच्य वाले लोग अब क्या होंगे, सीधी सी बात है, प्रसन्न हो जाएंगे।
नेक्स्ट आते हैं वुड के घोषणा पत्र पर। तो वुड का वुड का घोषणा पत्र है आपका अठारह सौ चौवन का घोषणा पत्र। वुड के घोषणा पत्र के सीधे सुझाव देखते, बाकी थ्योरी तो क्या देखनी है। सुझावों के, वुड के घोषणा कंपनी ने जो भी अपना दिया था नई शिक्षा नीति, तो इन्होंने क्या किया, मतलब जो चल रहे थे पहले की जो भी चीज़ें ऑकलैंड वगैरह की, तो उस पर फिर से वही समय आ गया कि उनको पहले से देखो क्या क्या सुधार करना है और क्या क्या सुझाव नए नए देने हैं। तो उन्होंने नए नए कोई सुझाव दिए उन्होंने वुड ने, और उनके सुझावों के आधार पर, वुड के सुझावों के आधार पर कंपनी ने उन्नीस जुलाई अठारह सौ चौवन को एक नई शिक्षा नीति की घोषणा की। और उस समय सर चार्ल्स वुड जो थे वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के प्रधान थे। इसी कारण जो आज्ञा पत्र बना वो क्या बना, वुड का आज्ञा पत्र बना। हुआ क्या था, वही आपका 1833 के बाद जो समय आया 20 साल बाद तिरपन का, उसमें फिर से हमें एक आज्ञा पत्र जारी करना था। तो हुआ क्या, उससे पहले के जितने भी आज्ञा पत्र आए थे उन पर विचार करने का समय आ गया। विचार करने के लिए एक कमेटी बनाई गई। उस कमेटी के जो हेड थे वो वुड थे और उन्होंने कोई ना कोई सुझाव दिया। उस सुझाव के आधार पर उन्होंने अपना एक डिसीजन दिया था, अपना कोई पत्र दिया था, वो उन्नीस जुलाई अठारह सौ चौवन को दिया और उसके आधार पर एक नई शिक्षा नीति की घोषणा कर दी गई। और वो जो वुड अध्यक्ष बने थे ना, उनके नाम पर ही इस नीति का नाम रख दिया गया वुड का घोषणा पत्र। ठीक है, कुछ विद्वानों ने वुड के घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षाधिकार का महाधिकार पत्र या शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये वाला पॉइंट आपका। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। वुड के आज्ञा पत्र की सिफारिश ये आपकी इम्पोर्टेंट है। तो घोषणा पत्र में स्वीकार किया गया कि भारतीय शिक्षा का उत्तरदायित्व सरकार पर है, सरकार उनके लिए काम करेगी। नेक्स्ट क्या है, शिक्षा अंग्रेजी व देसी माध्यम, देसी भाषाओं के माध्यम से दी जानी चाहिए, दोनों माध्यम से, अंग्रेजी माध्यम में भी देसी माध्यम में भी। शिक्षा का मकसद अंग्रेजी साहित्य व पाश्चात्य का ज्ञान, पाश्चात्य ज्ञान का प्रसार करना था। शिक्षा का जो मेन उद्देश्य था वो अंग्रेजी, सीधी सी बात है विदेशी लोग हैं तो अंग्रेजी पर ही फोकस करेंगे। नेक्स्ट क्या है, पाठ्यक्रम में भारतीय साहित्य और संस्कृति को भी स्थान देना चाहिए। इससे क्या है, भारत वाले लोग भी प्रसन्न है, अपने अपना वो उनको ठीक लगेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, विद्यालय में सहायता के लिए अनुदान यानी कि वही छात्रवृत्ति वगैरह शुरू कर दी जाए। उसके बाद उच्च शिक्षा के लिए विश्वविद्यालयों की स्थापना की जाए, जन शिक्षा विभाग की स्थापना की जाए और स्त्री और व्यावसायिक शिक्षा को भी प्रोत्साहित किया गया। अब जो ये तीन पॉइंट नीचे के बढ़े हुए हैं ना, जितने भी अब पीछे आके आज्ञा पत्र आएंगे ना, सब में ये पॉइंट आपका बढ़ता हुआ चला जाएगा। वुड के घोषणा पत्र के दोष क्या हैं, तो इन्होंने क्या किया था, शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाने के लिए शिक्षक प्रशिक्षक विद्यालय खोलने, सॉरी गुड़ दोष कह रही हूँ मैं, गुड़ गुण है ये कि इन्होंने शिक्षक प्रशिक्षक जो विद्यालय थे वो खेल खोल दिए थे ताकि शिक्षकों का भी प्रशिक्षण होता रहे और वो अच्छे से उन बच्चों को क्या है सिखाते रहें और उनको उच्च वेतन भी दिया जाने लगे अच्छा खासा। छनाई के सिद्धांत को अस्वीकार करके उन्होंने जन शिक्षा पर बल दिया कि सभी को शिक्षित किया जाए। जन शिक्षा का मतलब है हर एक जन को शिक्षित किया जाए, ये नहीं कि उच्च वर्ग को शिक्षित कर दो निम्न वर्ग तक पहुंच जाए, ऐसा नहीं करना है। छनाई के सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया। पहली बार पूरे देश के लिए व्यापक शिक्षा योजना प्रस्तुत की गई थी। और नेक्स्ट पॉइंट था इनका, भारतीय भाषाओं में पुस्तकें लिखवाने की व्यवस्था की जाए, जो वहाँ पर रोक दी गई थी विलियम बेंटिंक ने, वो इन्होंने शुरू कर दी। और अंग्रेजी के साथ साथ देसी भाषाओं में भी शिक्षा दी जाए, तो पाठ्यक्रम वैसा ही बनाया जाए। दोष क्या थे? विश्वविद्यालय की स्थापना लंदन विश्वविद्यालय के को आदर्श मानकर की जाने लगी। भारतीय भाषाओं को प्रोत्साहन, बस आंसू पोंछने के मतलब उनको केवल बात कही गई है भारतीय साहित्य के लिए, पर ये नहीं कि बहुत ज़्यादा जोर दिया गया, बस इतना दिया है कि प्राच्यवादी जो रो रहे थे इतने टाइम से कि कुछ हुआ नहीं कुछ हुआ नहीं, तो प्राच्यवादियों का बस उनके आंसू पोंछने का काम किया है। नेक्स्ट क्या है, सरकार को सौंपकर शिक्षा को पूरी तरह क्या बना दिया, नौकरशाही बस आधिपत्य हो जाएगा शिक्षा पर, सरकार अपना देखेगी, ध्यान देगी देगी नहीं देगी। ये सब इनकी शिक्षा के दोष थे। नेक्स्ट आ गया आपका हंटर कमीशन, जो आपका अठारह सौ बयासी में आया था। इसका जो नाम पड़ा है वो है भारतीय शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी या फिर हंटर कमीशन, दोनों इसके नाम है। इसको हंटर कमीशन भी बोलते हैं और अठारह सौ बयासी का भारतीय शिक्षा आयोग भी बोला जाता है। हुआ क्या, 1880 में लॉर्ड रिपन को भारत का गवर्नर जनरल बनाया। उसी समय उन्होंने भारतीय शिक्षा के विषय में एक कमीशन गठित किया। किसने? लॉर्ड रिपन ने। तो इतनी लाइन आपको लिखनी पड़ेगी अगर हंटर कमीशन आता है तो। हंटर कमीशन किसने बनाया? लॉर्ड रिपन ने भारत के गवर्नर जनरल बने और उन्होंने उसी समय भारतीय शिक्षा के लिए एक कमीशन बनाया। इसको उन्होंने क्या नाम दिया? भारतीय शिक्षा आयोग कहा। इसमें आपके तीस सदस्य थे, जिसमें सात सदस्य भारतीय थे और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? विलियम हंटर ने की थी और इसी कारण इसका नाम क्या पड़ गया? हंटर कमीशन। जी, पॉइंट याद हो गए सारे। किसने? लॉर्ड रिपन ने भारत जब आए, गवर्नर जनरल बने, भारत के गवर्नर जनरल बनने के बाद उन्होंने भारतीय शिक्षा के संबंध में कमीशन बनाया और उस कमीशन का नाम उन्होंने क्या रखा? भारतीय शिक्षा आयोग। इस कमीशन में तीस सदस्य थे और तीस सदस्य में से सात आपके भारतीय थे और इस कमीशन के जो अध्यक्ष थे वो हंटर जी थे, मतलब हंटर की अध्यक्षता में ये कमीशन बना था, इसलिए इस कमीशन का नाम हंटर कमीशन भी इसको पुकारा जाता है। अब हुआ क्या था, उन्नीस सौ चौवन में वुड ने जो घोषणा पत्र दिया था उसको तो स्वीकार किया, लेकिन सरकार ने क्या किया कि अब इसमें भी थोड़ा संशोधन किया जाए, इसीलिए क्या किया गया था, हंटर कमीशन का गठन गठन किया गया था। कब? अठारह सौ बयासी में। हंटर कमीशन ने भी कुछ सुझाव सुझाव दिए हैं, उनके जो गुण या सुझाव आ जाए तो एक ही है कि प्रारंभिक शिक्षा जो प्राथमिक स्तर की शिक्षा हो वो कैसी हो, व्यवहारिक हो, देसी भाषा में हो, पिछड़े रूप से जो भी इलाके वगैरह हैं उनमें भी शिक्षा विभाग की स्थापना की जाए जहाँ पर शिक्षा नहीं है। नेक्स्ट क्या है, राजकीय विद्यालय में धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाए, अनुदान सहायता जो भी हो बच्चों विद्यालय को आवश्यकता अनुसार, जो भी विद्यालय की आवश्यकता है उसके अनुसार, हर विद्यालय में क्या होगी आवश्यकता अलग अलग पड़ेगी ना अनुदान सामग्री की, तो उसी हिसाब से उनको अनुदान दिया जाए। और स्त्री शिक्षा, मुस्लिम शिक्षा, हरिजन जो एस सी एस टी वाले हैं उनको, और पिछड़े वर्ग के जो लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, सबको शिक्षा दी जाए। एक तरीके से जन शिक्षा पर जोर दिया गया। हंटर का मत क्या था? देसी पाठशालाएं राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली में महत्वपूर्ण स्थान ग्रहण कर सकती हैं, ये हंटर का मत था। कौन? देसी पाठशालाएं, यानी कि हमारे यहाँ की पाठशालाएं। नेक्स्ट, दोस्त वगैरह हंटर के इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर आती है लॉर्ड कर्जन की शिक्षा नीति। लॉर्ड कर्जन की शिक्षा नीति क्या कहती है? सन 1899 में लॉर्ड कर्जन भारत आए थे और इन, इनको गवर्नर जनरल बनाया गया। इनका भी यही मानना था कि प्राथमिक शिक्षा पर अधिक ध्यान दिया जाए, उच्च उच्च स्तर पर केवल सरकार अपना नियंत्रण रखेगी। मतलब मेन इंपॉर्टेंस इन्होंने किस पर दी थी? प्राथमिक शिक्षा के ऊपर दी गई थी। इसके बाद शिमला समझौता हुआ था 1901 में। शिमला समझौता में क्या हुआ था? लॉर्ड कर्जन ने शिमला में एक गुप्त सम्मेलन बुलवाया था 1901 में, जिसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था। इसमें डेढ़ सौ प्रस्ताव पारित किए गए जो शिक्षा नीति से संबंधित है। कितने प्रस्ताव? डेढ़ सौ प्रस्ताव। इस नीति के अंतर्गत भारतीय विश्वविद्यालय आयोग नियुक्त हुआ। 1901 में शिमला में इन्होंने गुप्त तरीके से एक आयोग बुलाया था और वहाँ पर डेढ़ सौ नियम पारित किए और उस आयोग में कोई भी भारतीय नहीं था। अब इतनी सी बात ध्यान रखना, कोई भारतीय नहीं था तो भारतीयों के संबंध में पक्ष लेने वाला कोई नहीं था, उनकी बात सामने रखने वाला कोई नहीं था, तो जो भी निर्णय आए होंगे वो सब ऊट पटांग होंगे आपके। ठीक है, यहाँ पर अगला पॉइंट भी देख लो, इसमें भारतीय ना होने के कारण भारतीयों ने इसे अपने विरुद्ध एक षड्यंत्र समझा। सीधी सी बात समझेंगे ही, जब भारतीय उसमें कोई है ही नहीं तो भारतीयों के पक्ष में बात कहेगा कौन। नेक्स्ट आपका पॉइंट क्या है? भारतीय विश्वविद्यालय आयोग 1902। ये इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाएगा। भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना कब की गई, उसका गठन कब किया गया? तो भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना कब की गई? कर्जन ने विश्वविद्यालय में सुधार करने के लिए, उच्च स्तर पर सुधार करने के लिए 27 फरवरी 1902 को भारतीय विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया गया, जिसकी सिफारिश पर 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 को पास किया गया। पहले आयोग का गठन हो गया था आपका 1902 में और उसके बाद 1904 में विश्वविद्-, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 में आया था। इसके बाद देख लेते हैं उस समय भारतीय शिक्षा में दोष क्या-क्या थे। तो उच्च शिक्षा केवल सरकारी नौकरी प्राप्त कर, मतलब जो भी शिक्षा थी वो क्या थी, केवल सरकारी नौकरी प्राप्त करने के उद्देश्य से ही दी जा रही थी। अंग्रेजी को अधिक महत्व दिया गया था, भारतीय शिक्षा भाषाओं को अधिक स्थान नहीं दिया गया था। परीक्षा पास करना ही छात्रों का एकमात्र लक्ष्य रहता था। भारतीय शिक्षा व्यवहारिक नहीं थी क्योंकि उसका पाठ्यक्रम पूरी तरीके से कैसा था, साहित्यिक था। आगे अब इसमें सुधार लाने के लिए क्या-क्या सुझाव किए गए, तो प्राथमिक शिक्षा में क्या-क्या सुधार लाए गए, प्राथमिक शिक्षा में क्या-क्या सुधार लाने के सुझाव दिए गए। तो प्राथमिक शिक्षा में क्या शिक्षण विधियों को में सुधार किया गया, किंडरगार्टन प्रणाली, इन सब का उपयोग किया जाने लगा। भारतीय शिक्षकों को दो वर्ष का प्रशिक्षण दिया जाने लगा। शिक्षक प्रशिक्षक स्कूल खोले गए थे तो वहाँ पर प्रशिक्षण दिया जाने लगा। भारतीय शिक्षकों के वेतन में वृद्धि की जाने लगी। जब शिक्षक खुश रहेगा तो अच्छे से पढ़ाएगा भी वो। भारतीय भाषाओं में मातृभाषाओं को स्थान दिया जाने लगा और शारीरिक शिक्षा या शारीरिक व्यायाम को अनिवार्य कर दिया गया प्राथमिक लेवल पर छोटे बच्चों के लिए, यानी कि एक से पाँच तक के लिए। माध्यमिक लेवल पर क्या प्रयास किए गए? तो गैर सरकारी अनुदान प्राप्त अथवा अप्राप्त माध्यम जो भी विद्यालय थे, सरकार से मान्यता ले ली गई और मान्यता लेना अनिवार्य कर दिया गया सभी में। पाठ्यक्रम में व्यावसायिक विषयों को भी स्थान दिया जाने लगा, क्योंकि धीरे धीरे क्या होगा, बाद में जाके बच्चे जब पढ़ेंगे तो कमाने का साधन भी तो एक चाहिए, तो व्यावसायिक शिक्षा को भी शामिल कर लिया गया इसी में। प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति किए जाने लगी और माध्यमिक विद्यालयों को मान्यता प्राप्त सहायता देने के लिए कठोर नियम बनाए गए। उनको जो भी अनुदान वगैरह दिया जाएगा उसके लिए कठोर नियम बना दिया गया। उच्च शिक्षा के लिए क्या क्या प्रयास किए गए? विश्वविद्यालय में शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाने के लिए प्रयास किए जाएंगे। उच्च शिक्षा के विस्तार के लिए आवश्यक धनराशि बढ़ाई जाएगी और उच्च शिक्षा में बाह्य परीक्षा को महत्व कम दिया जाएगा। इतने उच्च शिक्षा के लिए प्रयास किए गए। लॉर्ड कर्जन के अन्य शैक्षिक, तो ये सब तो आप कर ही लेंगे। इसके बाद आपका जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो आता है राधा कृष्ण आयोग, राधा कृष्णन आयोग और आपका मुदालियर आयोग। राधा कृष्णन आयोग आपका आया था 1948 ईस्वी में और इसके जो आपके वो अध्यक्ष थे वो कौन थे? डॉक्टर एस मुदालियर राधाकृष्णन। राधाकृष्णन आयोग आपका कब आया था? 1948 ईस्वी में और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन। आपके दो क्वेश्चन बन गए ऑब्जेक्टिव के लिए। मुदालियर आयोग आपका आया था उन्नीस सौ बावन ईस्वी में और इसके जो अध्यक्ष थे आपके डॉक्टर लक्ष्मण लक्ष्मण स्वामी मुदालियर। दोनों आयोग आपको फर्स्ट पेपर में डिटेल में बता दिए गए होंगे। अब आपका नेक्स्ट पॉइंट आता है भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ छियासठ, जिसका नाम है आपका कोठारी आयोग और ये आपका आयोग इम्पोर्टेंट है आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न के लिए भी, बहुविकल्पीय प्रश्न के लिए भी और आपके लघुत्तरीय प्रश्न के लिए भी। सीधे सीधे आता है कोठारी आयोग का वर्णन करो या कोठारी आयोग में क्या क्या चीज़ें दी गई हैं आपका, इस तरीके से सीधे सीधे आपका आता है। लॉर्ड मैकाले को भी अच्छे से तैयार करना, उनकी शिक्षा के दोष पूछे जाते हैं आपसे और उनका विवरण पत्र भी पूछा जा सकता है। कोठारी आयोग के पंचमुखी कार्यक्रम आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिए देखते बिना टाइम वेस्ट किए हुए। शिक्षा के समस्त पहलुओं पर विचार करने के लिए भारत सरकार ने 14 जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ को प्रोफेसर दौलत सिंह कोठारी, डी एस कोठारी भी लिखा मिलेगा। ऑब्जेक्टिव में आपको क्या मिल सकता है? D S Kothari. D S Kothari की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया जिसको क्या बोला गया? कोठारी आयोग। कब किया? उन्नीस सौ चौंसठ में किया, ठीक है, ध्यान रखना उन्नीस सौ चौंसठ सन देखो बहुत अच्छे से याद करो, इस तरीके से याद करो कि नाम लिया कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ सीधे निकल के आए।
आगे बढ़ते हैं, इस आयोग में था क्या? तो इस आयोग में सभी सब शिक्षा पर, सभी स्त्री शिक्षा हो, प्रौढ़ शिक्षा हो, कृषि शिक्षा हो, जन शिक्षा हो, व्यवहारिक शिक्षा, व्यवसायिक शिक्षा, जितनी भी शिक्षाएँ आपको आ रही हो सारी शिक्षाओं पे बल दिया गया, तो सबका नाम लिख देना। और इस आयोग के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर डी एस कोठारी या फिर दौलत सिंह कोठारी इसके अध्यक्ष थे। कोठारी आयोग की, कोठारी आयोग की सिफारिशें क्या थी? ये आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट है। कोठारी आयोग की सिफारिशें क्या थी? शिक्षक प्रशिक्षण की उचित व्यवस्था की जाए, शिक्षक को प्रशिक्षित किया जाए, प्रशिक्षण सुविधाओं में सुधार किया जाए, व्यावसायिक शिक्षा में सुधार लाने के लिए प्रयास किए जाएं, स्त्री शिक्षा का विस्तार किया जाए, प्राथमिक शिक्षा पर मातृभाषा में बल दिया जाए। सारी अच्छी अच्छी बातें बोली गई हैं, सब कुछ अच्छा अच्छा लिख देना इसमें, ठीक है। अपने आप से बना बना के लिख सकते हैं इतने सारे पॉइंट तो। हाँ, ठीक है। बाकी सब कृषि, तकनीकी, वाद विवाद, खेल कूद, जितने अच्छे पॉइंट है, जो भी आपको अच्छे पॉइंट आए, लॉन्ग में है क्वेश्चन का आंसर, आराम से बना बना के लिखिएगा। अब जो पॉइंट है आपका ये इंपॉर्टेंट है और इसको अच्छे से समझ लो, शिक्षा का पंचमुखी कार्यक्रम। तो शिक्षा का जो पंचमुखी कार्यक्रम है आपका कोठारी आयोग ने प्रस्तुत किया था। कोठारी आयोग ने राष्ट्रीय विकास के लिए पंचमुखी कार्यक्रम प्रस्तुत किए थे। पांच इसमें कार्यक्रम होंगे, देखिए क्या क्या है। शिक्षा को उत्पादकता से जोड़ना, शिक्षा के द्वारा लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा करना, शैक्षिक क्रियाकलापों के माध्यम से सामाजिक एकता को सुदृढ़ करना, यानी कि मतलब सामाजिक एकता, समाज की एकता, शिक्षा के द्वारा नैतिक, आध्यात्मिक व सामाजिक मूल्यों का विकास करना। नेक्स्ट क्या है, जिज्ञासा की प्रवृत्ति द्वारा कौशलों के विकास का, कौशलों का विकास करना, यानी कि समाज का आधुनिकीकरण करना। क्या क्या पॉइंट रहे? पांच पॉइंट आपके थे। शिक्षा को उत्पादकता से जोड़ना, शिक्षा के द्वारा लोकतांत्रिक मूल्यों का विकास करना, यानी कि नैतिकता के मूल्य, लोकतांत्रिक मूल्य। नेक्स्ट क्या है, शैक्षिक क्रियाकलापों के माध्यम से सामाजिक एकता को बढ़ावा देना या सामाजिक एकता को मजबूत करना। नेक्स्ट इसके बाद शिक्षा के द्वारा नैतिक आध्यात्मिक विकास करना या इसको विकसित करना, इनके मूल्यों को विकसित करना, कुछ भी लिख दो। और इसके बाद क्या आ जाएगा, जिज्ञासा की प्रवृत्ति के द्वारा कौशलों का विकास करना। इतना पॉइंट ना कठिन याद हो तो जिज्ञासा, हम सभी के अंदर जिज्ञासा होती, कुछ ना कुछ सीखने की रचनात्मकता होती सबके अंदर, कुछ ना कुछ बनाने की जिज्ञासा है, कुछ ना कुछ देखने की जिज्ञासा है, तो उसके द्वारा कौशलों को विकसित करना। जैसे कौशल कई प्रकार के होते हैं, आपका कुटीर उद्योग वगैरह धीरे धीरे खुल जाते हैं, लघु, लघु उद्योग ये सब, तो वो उन्हीं की बात की गई है कि जिज्ञासा के माध्यम से कौशल विकसित होगा तो आप धीरे धीरे अपना व्यवसायिक आप में जो जो भी चीज़ होगी वो डेवलप होती रहेगी। नेक्स्ट आते हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ आपकी क्या थी? भारत की प्रथम शिक्षा नीति थी ये। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ की शिक्षा नीति प्रथम शिक्षा नीति। ऐसे ही आपकी और भी शिक्षा नीति आएंगी, सबके आगे आपको सन लगा हुआ मिलेगा, उन सन से ही पहचान होगी कि कौन सी शिक्षा नीति है।
ये आपकी पहली शिक्षा नीति थी। यह नीति पूरी रूप से कोठारी आयोग के प्रतिवेदन पर आधारित थी। जो भी कोठारी आयोग ने कहा था उसी पर ही आधारित थी। और इस नीति में हुआ क्या था, इसमें जो शिक्षा का विकास था, इस पॉइंट को ध्यान रखना, इसमें जो शिक्षा का जो रूपांतर था वो किस पे था, ten plus two plus three, यानी कि टेंथ तक, फिर आपका इलेवन ट्वेल्थ, फिर आपका ग्रेजुएशन, इस तरीके से विकास पर जोर दिया गया था। हिंदी का संपर्क के रूप में, हिंदी को संपर्क भाषा का रूप में, सॉरी, हिंदी का संपर्क भाषा के रूप में विकास किया गया। शिक्षा के अवसरों में समानता प्रदान की गई, विज्ञान और तकनीकी शिक्षा पर बल दिया, नैतिक व सामाजिक शिक्षा पर बल दिया गया। और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट, इस शिक्षा नीति में क्या किया गया, चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था पर बल दिया गया और त्रिभाषा सूत्र को भी अपनाया गया, तीन भाषा सूत्र और जीडीपी वगैरह इतना ध्यान नहीं रखो आप लोग, इतने ही पॉइंट आपके लिए काफ़ी हैं। आगे आपकी आ गई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986। तो सेम वैसी शिक्षा नीति, इसमें भी क्या किया गया होगा, भारतीय शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाने के लिए प्रयास किया गया। अब इस शिक्षा नीति के पॉइंट देख लो, बस इतने में ही आपका हो जाएगा। अच्छा, ये पॉइंट याद करना, राष्ट्रीय शिक्षा नीति में कुल कितने खंड और ये थे, ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है एक बार। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो आपकी 1986 की थी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986, इसमें आपके कुल 12 खंड थे और एक सौ सत्तावन बिंदु दिए गए थे। देखो होता क्या है, सिलेबस आपका इतना ज़्यादा है ना, उसमें से वो कोई भी पॉइंट आपका उठा के दे देंगे, भले ही वो इंपॉर्टेंट हो या ना हो, उनके सामने जो दिखा वो पॉइंट आपका रख देंगे। तो इसलिए आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की विशेषताएं देख लेते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की विशेषताएं क्या हैं, शिक्षा की जो प्रणाली रही पूरी भारत में शिक्षा किस तरीके से दी जाए, तो ten plus two plus three के तरीके से ही दी जानी थी, जो आपकी पहली वाली शिक्षा नीति में भी थी। इसमें क्या था, जिसमें पहले के जो पाँच वर्ष होते थे वो किसको दिए जाते थे, आपके जो टेन जो था ना टेन, इसमें जो पहले के पाँच वर्ष थे वो प्राथमिक स्तर को दिए जाते थे, फिर आपके सिक्स सेवेंथ एट्थ वो उच्च प्राथमिक को दिए जाते थे, फिर आपका तीन उसमें चले गए एट्थ क्लास में बच्चा पहुंच गया, उसके बाद नाइन टेंथ आपके जा, दिए जाते थे माध्यमिक को। इस तरीके से आपका टेंथ का पूरा हो जाता था, मतलब टेन प्लस टू का फिर से समझा देती हूँ, टेन प्लस टू प्लस का थ्री। तो इन टेन में पहले पाँच वर्ष प्राथमिक शिक्षा, फिर आपका जो तीन वर्ष होता था वो किसमें जाएगा, वो पहले पाँच वर्ष में तो प्राथमिक शिक्षा हो गई उसकी, यानी कि बच्चे ने फिफ्थ क्लास तक पास कर लिया। उसके बाद जो तीन साल होगी इसमें बच्चा क्या करेगा, सिक्स सेवन्थ एट्थ, और इसके बाद जो दो बचेगा वो दो में क्या करेगा, नाइन्थ और टेंथ, पूरा टेन बन गया। इसके बाद यहाँ पर जब टू पर आएंगे तो इसमें बच्चा क्या करेगा, इलेवन ट्वेल्थ, और बाकी थ्री में क्या स्नातक स्तर यानी कि ग्रेजुएशन अपनी कंप्लीट कर लेगा। इस तरीके से चलती थी। और इसमें क्या किया, अब इस शिक्षा नीति में देखो सभी पर बल दिया गया था, तो ये सारे पॉइंट्स मुझे नहीं लगता बताने पड़ेंगे। सभी शिक्षा पर लिख देना, महिलाओं की शिक्षा, जन शिक्षा, अल्पसंख्यकों की शिक्षा सब पर बल दिया, विकलांगों की शिक्षा पर भी बल दिया था और धर्म, लिंग, जाति, वर्ग आदि का भेदभाव समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। इनमें कोई भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए, ये सब चीज़ें बता दी थी। विभिन्न स्तरों पर शैक्षिक पुनर्गठन क्या क्या किए गए, तो प्राथमिक स्तर पर वही निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा, गुणवत्ता युक्त शिक्षा, ये सब पॉइंट आप खुद ही लिख सकते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। व्यावसायिक शिक्षा, ये सब जोड़ देना बातें। आगे हम आते हैं, इसके बाद आपका क्या हुआ था, राममूर्ति समिति। इसके बाद आपकी राममूर्ति समिति आई थी। देखो गुण दोष आप लोग अब इतना तो बना, आ, पूरी एक साथ मैराथन क्लास चल रही है ना, सारे वही पॉइंट हैं। जब भी ये जो आपके किसके बाद कोठारी आयोग के बाद जितनी भी चीज़ें आने लगी हैं, सब में आपको बस एक ही तीन चार पॉइंट याद कर लो। स्त्री शिक्षा पर बोल जोर दिया, अल्पसंख्यकों की शिक्षा, विकलांगों की शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा, कृषि शिक्षा पर भी तब ध्यान देने लगे थे, प्रौढ़ों की शिक्षा, उच्च उच्च शिक्षा पर बल दिया गया। इस तरीके से सारे पॉइंट्स बना लो, छः सात पॉइंट्स तो ऐसे ही बन जाएंगे आपके। उच्च गुणवत्ता युक्त शिक्षा कितना याद कर लोगे, चीज़ें याद नहीं कर सकते हम, इतने सारे पॉइंट्स हैं। बस मेन चीज़ याद रखो कि कौन सी बात ऐसी है जो मेन कही गई है, ठीक है, बाकी के अपने सारे पॉइंट्स बनाते हुए चलती है। आगे बढ़ते हैं हम, राममूर्ति समिति और सन पे खास ध्यान रखना, सीधे सीधे आपसे सन पूछी जाती हैं ऑब्जेक्टिव में और अति लघुत्तरीय में। आपका ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है प्रारंभिक शिक्षा की, सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा। कलकत्ता मदरसा की स्थापना कब और किसने की, आ गया दिमाग में, जैसे ही क्वेश्चन बोला आंसर माइंड में होना चाहिए। बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने की, अब दोनों के आंसर कमेंट सेक्शन में आप लोग टाइप करेंगे। क्वेश्चन मैंने पूछा है कलकत्ता और कलकत्ता मदरसा और आपका क्या बनारस संस्कृत विश्व सॉरी संस्कृत कॉलेज की स्थापना कब और किसने की, दोनों के आंसर आपको टाइप करने हैं। इसके बाद कोठारी आयोग आपका तीन क्वेश्चन मैंने आपको दे दिए हैं, ठीक है। टेस्ट हो गया समझो आपका एग्जाम का हो गया है आज, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं राममूर्ति समिति पर। तो राममूर्ति समिति क्या होगी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 जब आपकी आई थी, इसके बाद क्या हुआ, भारत सरकार ने ये नीति दे दी। इस नीति की समीक्षा करने के लिए नीतियाँ आती थी, उन नीति की समीक्षा के लिए एक समिति बिठाई जाती थी कि ये जो नीति दी है ये सही से काम कर रही है या नहीं कर रही, इसमें क्या-क्या सुधार करने चाहिए। तो बस वही राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की समीक्षा करने के लिए एक समिति बनाई गई, जो थी आपकी राममूर्ति समिति। ये राममूर्ति समिति राममूर्ति की अध्यक्षता में बनी थी, इसीलिए इसका नाम राममूर्ति समिति पड़ा था। और ये समिति आपकी आई कब थी, 7 मई 1990 को इसका गठन हुआ था और इस समिति ने अपनी रिपोर्ट दी थी 26 दिसंबर 1990 को। मई में बनी और दिसंबर में इसने अपनी रिपोर्ट दे दी। 7 मई 1990 को गठित हुई राममूर्ति समिति, 26 दिसंबर 1990 को इसने दे दी अपनी रिपोर्ट।
अब राममूर्ति समिति ने क्या क्या सिफारिशें आपकी की थी वो देख लीजिए। सार्वजनिक स्कूल प्रणाली का विकास किया गया, यानी कि सभी के लिए स्कूल प्रणाली हो, ऐसा सुझाव दिया था इन्होंने। प्राथमिक स्तर पर सभी को कैसी भाषा में शिक्षा दी जाए, मातृभाषा में। ये भाषा आपकी ऊपर से चलती हुई चली आ रही है, सारे वही पॉइंट्स है, कुछ नया नहीं है। व्यावसायिक शिक्षा को देकर छात्रों को आत्मनिर्भर बनाना, ये पॉइंट्स भी ऊपर से चलता हुआ आ रहा है। व्यावसायिक शिक्षा आपकी स्टार्ट हो गई थी पहले से ही, ठीक है। मूल्यपरक शिक्षा पर जोर देना, यानी कि व्यक्तित्व का निर्माण करना, लोकतांत्रिक मूल्यों का विकास अभी पढ़ते हुए आ रहे हैं ना पहले से, तो वो मूल्यपरक शिक्षा पर जोर देना। शिक्षा के सभी स्तरों के माध्यम के रूप में क्षेत्रीय भाषा को प्रोत्साहित करना। अब सीधी सी बात है, अब धीरे धीरे, पहले जब शिक्षा आई थी तब उस टाइम जोर किस पर दिया जा रहा था, अंग्रेजी भाषा के साहित्य पर, अंग्रेजी भाषा पर। अब धीरे धीरे देखो आ गया, हमारी भाषा पे आ गए, क्षेत्रीय भाषाओं पर आ गए। क्योंकि देखो स्टार्टिंग में आप नए नए रूल बना लो, सब कुछ बना लो, जब आप जाके लोगों पर जब अप्लाई करोगे, जब लोग सीखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, उनको चीज़ उससे आएगी नहीं, विवाद खड़ा कर देंगे, तो आपको धीरे धीरे उनकी बात माननी पड़ेगी। वही हम लोग के साथ हुआ, हम लोगों ने विवाद किया, प्राच्य विवाद उठे थे धीरे धीरे, उन्हीं से क्या हुआ, अब क्षेत्रीय भाषाओं पर ये लोग आ गए, क्षेत्रीय भाषा पर फोकस किया जाने लगा। और प्राथमिक स्तर पर बच्चों के लिए प्रवेश प्रवेश के लिए चयन की प्रक्रिया, शिक्षण शुल्क आदि सभी को समाप्त कर दिया गया। यही सब कानून बन गए थे जो आपके बनते हुए अभी तक आए थे, ठीक है, वही सारे कानून बने हुए हैं आपके। आपका राम मूर्ति समिति तक हो चुका है। इसके बाद आपका क्या बना है, यशपाल समिति वगैरह। और आपका अब अब जो आपकी होगी वो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड वगैरह सब कुछ इंपॉर्टेंट है। जो आपका पेपर है वो सब पूरा क्या है, इसी से आता है। तो नेक्स्ट class आपकी शाम तक आपको मिल जाएगी, चार बजे तक मैं वीडियो आपकी अपलोड कर दूंगी और मैं कर ही दूंगी चार बजे तक अपलोड। मैंने बोल दिया कि कल आपका पेपर है तो परेशान मत होना आप लोग, तब तक अपना Revision करते रहिए। शाम को चार बजे मिलते हैं, फोर पी एम पर आपको class मिल जाएगी और अपना Revision कर लीजिएगा, ठीक है। तैयार आपका सारा होगा ही, बस सन पर जितनी भी हो सके सन पर ज़्यादा ध्यान रखना और किसकी स्थापना किसने की इस पर ध्यान रखना। बाकी थ्योरी वाले जो पॉइंट्स हैं उनको आप लोग देखो, जब हम चीज़ों को समझ लेते हैं, हमें अब क्या है, हम एक बड़े स्तर पर आ चुके हैं, अब हमें टीचिंग की प्रैक्टिस भी करनी है, आगे पढ़ाना भी है, तो हमें अपनी बात लोगों के सामने रखना आना चाहिए, वो भी इस तरीके से कि सामने वाले को अच्छा लगे, वो थोड़ा हमसे इम्प्रेस हो जाए। तो उसी तरीके से आपको अपने पॉइंट बनाने हैं। राइटिंग पे खास फोकस करना है, एकदम ऐसे बहुत ही गंदी राइटिंग में मत लिखना। टाइम भी मैनेज करना है, हर चीज़ें तैयार करनी है आपको, टाइम भी अच्छे से मैनेज करना पड़ेगा। और मैराथन class के लिए परेशान मत होइए, आपका सब कुछ सब कुछ हो जाएगा। तैयारी सारी, सिलेबस आपने देखा होगा, सिलेबस आपका सारा तैयार करवा दिया गया है, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी सारा वही कराया है और बहुत ही कम टाइम में आपका कराया है, ठीक है। अगर आप अभी भी चाहें ना, जिनका भी हो चुका होगा देखे होंगे, जो लास्ट टाइम भी बच्चे जुड़े होंगे ना पंद्रह दिन में भी, उन्होंने भी उन्होंने भी अपना सारा कवर कर लिया होगा।
पहले से चीज़ें तैयार होंगी आपकी तो आराम से आप अपना अच्छे से एग्ज़ाम दे जा दे देंगे। और परेशान मत होइए अगर किसी की तैयारी नहीं भी है तो। देखो कॉन्फिडेंट रहिए। सबसे पहले तो आपका जो मेंटली आपका स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। जितना हो चुका है ठीक है, बस आप मेन फोकस किस पे करिएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वो एक नंबर का होता है और अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन जिसमें भी आपकी डेट वगैरह पूछी जाती है या किसी का क्या पूछा जा रहा है, किसी का जन्मदाता या जनक पूछा जा रहा है, इन पर फोकस करिए। दो दो नंबर वाले क्वेश्चन है, उन पर अगर थोड़ा बहुत अगर आपको नहीं भी आ रहा होगा तो भी आप अपनी नॉलेज से उसको बनाकर लिख पाएंगे आंसर को। तो घबराना नहीं है आपको, धीरे धीरे अच्छे से एग्ज़ाम देना है, सारे एग्ज़ाम अच्छे जाएंगे, ठीक है। फेल वेल होने का मन में लाना मत। अगर आप मन से अपने मजबूत होंगे, स्ट्रांग होंगे तो सारे पेपर आपके अच्छे जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करने में कंजूसी मत किया करिए, इतना तो फेवर आप कर ही सकते हैं हमारे लिए। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye, take care.